Hello friends, welcome back to the quick support dot tech channel. तो आज की इस video में हम बात करेंगे कि आप अपने Android mobile phone को iPhone की तरह कैसे लुक दे सकते हो। अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि ये मेरा एक Android mobile phone है और इसको मैंने iPhone की तरह पूरा लुक दे दिया है। तो आप ये काम कैसे कर सकते हो, आपको सिंपल स्टेप्स बताऊंगा, उन्हें फॉलो करके आप इस तरह से अपने मोबाइल फ़ोन में लुक ले पाओगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर device अनलॉक के बटन पर क्लिक करना है और स्क्रीन लॉक के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना जो है स्क्रीन लॉक को डिसेबल कर देना है, मतलब अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी स्क्रीन पे लॉक नहीं रखना है। स्क्रीन लॉक डिसेबल होने के बाद यहाँ पर आपको video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा। उस लिंक को आप ओपन करोगे तो उसमें आपको iPhone के बहुत सारे वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। आप किसी भी Wallpaper को डाउनलोड करके सेट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको यहाँ से कोई भी Wallpaper डाउनलोड करके उसको सेट कर लेना है। नेक्स्ट आपको video के डिस्क्रिप्शन में दूसरा लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर आप क्लिक करते हो तो आप डायरेक्टली प्ले स्टोर की तरफ रिडायरेक्ट हो जाते हो। तो प्ले स्टोर से आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, H I phone launcher phone पंद्रह। इस एप्लीकेशन को आप जैसे डाउनलोड कर लेते हो, डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको बहुत सारे Wallpaper देखने को मिल जाएंगे। आप इन Wallpaper का यूज़ भी कर सकते हो। जो Wallpaper आपके स्क्रीन के फ्रंट में होगा वो यहाँ पर सेट होगा। नेक्स्ट आपको I agree के बटन पर क्लिक करके गेट स्टार्टेड के बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी और प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएगी, जैसे स्टोरेज, कैमरा और फ़ोन कॉल्स की। तो आपको एग्री के बटन पर क्लिक करना है और सारी परमिशन आपको दे देनी है। सभी परमिशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपको एक एग्री करने का बटन मिल जाएगा, तो आपको एग्री के बटन पर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन में आपको उस एप्लीकेशन को सर्च करना है, यहाँ पर देखना है कि वो एप्लीकेशन कहाँ है एंड उस एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि एच आई फोन launcher लिखा हुआ है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। Then यहाँ पर डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स को इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको बैक के बटन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर नोटिफिकेशन एक्सेस का ऑप्शन मिल जाएगा, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, अदरवाइज आपको एग्री के बटन पर क्लिक करना है। एग्री के बटन पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपको परमिशन देनी होती है, तो आपको एच आई फोन launcher के ऊपर क्लिक करना है एंड नोटिफिकेशन की सारी परमिशन आपको दे देनी है। परमिशन देने के बाद यहाँ पर आप फुल स्क्रीन मोड को भी ट्राई कर सकते हो या तो navigation के थ्रू भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं फुल स्क्रीन पर क्लिक कर दूंगा एंड गेट स्टार्टेड के बटन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके Android mobile phone में iPhone की तरह पूरा लुक आ चुका है। एंड यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है सेट एज डिफ़ॉल्ट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको एच आई फोन launcher के ऊपर टिक कर देना है। तो जैसे आप इसके ऊपर टिक करते हो तो यहाँ पर आपका ये लॉन्चर सेट हो जाता है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये पूरा आपको लुक दे रहा है iPhone की तरह। इसमें आपको असेसिव टच का ऑप्शन भी मिल जाता है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर बिल्कुल iPhone की तरह असेसिव टच आपको देखने को मिल जाता है।
नेक्स्ट यहाँ से आप देख सकते हो कि इसके सारे कंट्रोल्स आपको iPhone की तरह देखने को मिलते हैं। तो इन कंट्रोल से आप ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पर पहले आप ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा करने लगोगे तो आपसे एक परमिशन मांगी जाएगी, तो आपको एग्री के बटन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो कि अलाउ मॉडिफाई सिस्टम सेटिंग्स को अलाउ करना है। उसके बाद आप बैक के बटन पर क्लिक करते हो तो उसके बाद आप यहाँ से ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर आप म्यूज़िक की वॉल्यूम को भी कम ज़्यादा कर सकते हो, टॉर्च को भी जला सकते हो और भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जिससे कि आप अपने मोबाइल फ़ोन को पूरा कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे आप लेफ्ट साइड से स्वाइप करते हो तो आपको सारे नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर पूरा आपका Android फ़ोन iPhone की तरह बन चुका है। इसमें अगर आप असेसिव टच को बंद करना चाहते हो तो आपको इस लॉन्चर को दोबारा से ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है असेसिव टच का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आप इसको डिसेबल कर सकते हो। तो अभी हमने यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन के लॉक को डिसेबल किया हुआ है, तो आप यहाँ से इसको लॉक कर सकते हो। तो आपको लॉक स्क्रीन के बटन पर क्लिक करना है एंड जो भी आप पैटर्न लगाना चाहते हो, पासवर्ड लगाना चाहते हो या तो कस्टमाइज करना चाहते हो लेआउट को, Wallpaper को, आप यहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं पैटर्न लॉक लगाऊंगा। जैसे हम पैटर्न पर क्लिक करते हैं तो आपको पैटर्न ड्रॉ करना होता है दो बार एंड उसके बाद आप यहाँ से उस पैटर्न लॉक को इनेबल कर पाओगे। तो जैसे आप अपने device को लॉक करते हो तो बिल्कुल ये iPhone की तरह अनलॉक होगा। तो ये था आज का ट्यूटोरियल। हमने आज की इस video में आपको बताया कि आप अपने Android mobile phone को iPhone की तरह कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। सो बस यार आज की इस video में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आई होगी। video पसंद आई तो video को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर देना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले नेक्स्ट video में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.